हेलो दोस्तों मेरा नाम राजेश है और आप देख रहे हैं सूपर टूल्स के यूटूब चैनल इस चैनल पे मैं रुजाना नेने टूल्स के वीडियो लाता रहता हूं तो आज मैं आपके ले करा हूँ MPST टूल वर्जन 1.0 जो कि मैंने डाउनलोड किया है FunwareCare.com वेबसाइट से इस वीडियो की डिस्क्रिप्शिन में जाएए वहाँ पे आपको FunwareCare.com वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा उसकी मदद से आप ये टूल अपने कम्पूटर में डा हैं तो जैसे आप देख सकते हैं कि extract हो चुका है टूल हमारे कम्पूटर में extract करने के लिए आपकी कम्पूटर में winrar या winzip install नहीं है तो आपको डाउनलोड करना होगा इस टूल को उसके बाद आप कोई भी zip package या rar package अपने कम्पूटर में extract कर सकते हैं तो जैसे आप कर open कर लेता हूं तो open होने में यह टूल थोड़ा सा वक्त लग सकता है क्योंकि थोड़ा सा यह बड़ा है तो जैसे आप देख सकते हैं टूल हमारे सामने खुलके आ गया है और काफी सारे features है इस tool के अंतर तो यहां पर देख सकते हैं कि test point है Google installer है यहां पर आप देख सकते पर यहां पर क्लिक करता हूं तो test point जहां पर देख सकते हैं कि मैं यहां से test point चेक कर सकता हूं अपने phone का तो जैसे कि यहां पर मैंने Redmi 5A किया select तो यहां पर photos उसका जो test point है वो खुल किया गया है और अगला जो feature है वो Google installer का है तो यहां पर मैं क्लिक करता हूं तो इसकी मद अबना Android का device computer से collect कर दिया होता तो यहां पर जो यह Google installer है आप यूज कर पाते हैं तो अभी फिलहाल में मेरे पास कोई Android का phone नहीं है तो इसलिए मैं connect नहीं कर रहा हूं EDL function में देखते हैं क्या है कि यहां पर QLoader 9008 और EDL mode है यहां पर और अगर मैं version 7 चूज करता हूं यहां पर कुछ load हो रहा है क्या load हो रहा है पता नहीं क्योंकि कुछ detail नहीं दिया गया है EDL पर मैं फिलिक करता हूं कुछ नहीं हुआ ADP function के अंदर आप देख सकते हैं कि तब device मांग रहा है computer से connected होना चीज़ तब ही आप काम कर पाएंगे EDL function भी और ADP function भी और बाकी का आप Android coverage नहीं हाँ से चूज कर सकते हैं तो अगला feature is erase MI account इसकी मदद से आप अपने Xiaomi के device में जो MI का lock लग जाता है उसको आप हटा सकते हैं restore error fix इसकी मदद से आप जो error का कोई भी error अपके device में आ रहा है उसको आप restore कर सकते हैं fix कर सकते हैं फिर उसकी मदद से आपका device सही से काम करने लग जाएगा तो यहाँ पर देख सकते हैं format का option है इसकी मदद से आप अपनी device को format कर सकते हैं FRB जो की गलती से लिखा हुआ है मुझे लगता है कि यह जो option है FRP का है factory reset production शामी की device में से आप हटा सकते हैं यहाँ पे MI account bypass कर सकते हैं MI A1 A2 A2 Lite को FRP जो हटा सकते हैं एक तरह से और यहाँ से आप information देख सकते हैं user log भी side load कर सकते हैं Xiaomi MMF theme यहां से install कर सकते हैं ADB ID FRP हटा सकते हैं एक तरह से यहाँ पे stop music है जैसे आप tool launch करेंग तो music play हो जाता है यहाँ पे बंद कर सकते हैं और अगला है guide है यहाँ पे आप देख सकते हैं फिर उसके बाद है diagnostic open function इसकी मदद से आप command वगरा खोल सकते हैं और यहाँ पे आप जो driver है Qualcomm का ADB का universal install कर सकते हैं font change कर सकते हैं आपके लिए font change करने के लिए आपका phone rooted होना चीए तो काफी छोटा सा tool है पर solid है Xiaomi के devices के लिए अगर आपके बाद Xiaomi का device है तो इस tool को जरूर एक बार try करिएगा तो उमीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगाओगा अगर आपको वीडियो पसंद रहा तो वीडियो को like करतीजेगा और हमारे चैनल को subscribe करतीजेगा तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में नमस्टे